हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल govind lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 8 अंग्रेजी विषय की workbook 2023-24 के वर्कशीट नंबर 3 को सॉल्व करेंगे। बाकी की जो वर्कशीट है उन सभी को मैंने बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है, उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो बच्चों, वर्कशीट नंबर 3 में हम क्या सीखेंगे? Reads and identifies signal appropriately, यानी रीड्स का मतलब क्या होता है बच्चों? पढ़ना, ठीक है। सिग्नल्स का, आइडेंटिफाइज का मतलब क्या होता है? पहचानना, ठीक है। सिग्नल्स का मतलब क्या होता है? संकेत या चिन्ह। और अप्रोप्रिएटली का मतलब क्या होता है? उचित, यानी ट्रैफिक के जो उचित सिग्नल्स होते हैं उनको हम पढ़ना और पहचानना सीखेंगे। तो बच्चों देखें, क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, match the following traffic signs with appropriate instructions, यानी यहाँ पर ट्रैफिक संबंधी जो संकेत दिए गए हैं इनका मतलब क्या होता है, हमें उचित के साथ क्या करना है बच्चों, मिलान करना है। तो बच्चों सबसे पहला जो संकेत है, त्रिभुज के अंदर क्या दिया हुआ है, क्रॉस का निशान दिया हुआ है। तो बच्चों ये जो सिंबल है ये होता है क्रॉस द रोड का, इसका होता है क्रॉस द रोड का, यानी रोड को क्रॉस कीजिए। दूसरा है बच्चों, वृत्त के अंदर एक गोले के अंदर पी लिखा हुआ है और उसको क्रॉस किया हुआ है। तो बच्चों इसका मतलब होता है नो पार्किंग, यानी यहां पर पार्किंग करने की मनाही है। तीसरा बच्चों, गोले के अंदर एक सीधा तीर दर्शाया गया है, इसका मतलब है कि आप सीधे जाओ, तो इसका मतलब होता है गो स्ट्रेट। क्या होता है बच्चों? गो स्ट्रेट, यानी आप सीधे चलिए, ठीक है। अगला है चौथा, चौथे के अंदर एक त्रिभुज के अंदर एक तीर का निशान है और ये कह रहा है दाई साइड की ओर मुड़ने का, यानी बच्चों टर्न राइट की दाई तरफ मुड़ जाइए। फिर बच्चों पांचवा, पांचवे के अंदर बच्चों एक गोले के अंदर तीर का निशान है और उसको क्या किया हुआ है, क्रॉस किया हुआ है। बच्चों इसका मतलब होता है कि यहां पर क्या है, नो एंट्री है। इसका मतलब क्या होता है, नो एंट्री। फिर बच्चों छठा है, त्रिभुज के अंदर एक तीर है और वो बाएं भाग की तरफ मुड़ा हुआ है, यानी बच्चों ये कह रहा है कि टर्न लेफ्ट, बाएं भाग की तरफ मुड़ जाइए, ठीक है। अगला बच्चों आप सब जानते होंगे, अगला जो साइन है वो किसका है बच्चों, ये है पेट्रोल पंप का, कि जहां पर पेट्रोल भरा जाता है। फिर बच्चों आठवां साइन है, देखने से पता चल रहा है अंदर क्या लिखा हुआ है, स्टॉप, तो ये किसका साइन है, स्टॉप का, कि रुक जाइए।
फिर नब्बा बच्चों, एक त्रिभुज के अंदर दो बच्चे बैग लेकर जा रहे हैं, इसका मतलब ये किसका चिन्ह है? स्कूल का चिन्ह है। फिर बच्चों दसवां, बिस्तर पड़ा है और ऊपर प्लस का साइन है। बच्चों ये किसका साइन होता है? बच्चों ये साइन होता है हॉस्पिटल का। ठीक है, तो इस तरह आपको सभी का उचित के साथ मिलान कर देना था। उम्मीद करता हूं सभी संकेतों के मतलब आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।